भारत माता की, भारत माता की, मंच पर उपस्तित, हम सभी के हर दिल अजीज नेता, श्री अरविन केजिरिवाल जी, मेरे भाही साथी, सभी साथी हाई लोग, मनीश जी, संजय सिंग जी, आतिशी जी, सभी केबिनेट के सदस्य, गोपाल राय जी, मैं सब का नाम तो नहीं हों और Sامने बेठ़ होए मेरे साथी मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहूँगा कई सारे लोगों के हमारे साथियों के मन में यह होगा कि कि आखिर आमाद्मी पार्टी में ऐसी क्या खास बात है जो आमाद्मी पार्टी खेर लोगों को बार बार आरैस किया जा रहा है वो तो सब सीडियां थी, करना तो अरविंद केजरिवाल को था, कि भी पहले सतंदर जन को कर लेते हैं, फिर मनी सीजोदेवा कर लेते हैं, फिर संजय सिंग को कर लेते हैं, यह सब तूट टाट जाएंगे, अर्विन केजी जी वाल जी को अंदर डाल देंगे काम खतम, खेल खतम, पर पता नहीं था कि सीडिया कमजोर नहीं है, तूटने वाली नहीं है। उन्होंने देश के अंदर, सेंटर का इलेक्शन लड़ा, जीत गए, उसके बाद उन्हों अश्मयग गया का घोड़ा छोड़ दिया। अश्मेग यग पता है ना कि जिदर भी जाएगा उनी का राज होगा हर राज्य जीत रहे जीते जा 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 रहे जा रहे थे भाई सब वो गोड़ा दिल्ली भी आ गया अर्विन केजिरिवाल जी ने पकड़ लिया और सतर म वो खुंदा के असली कहते भई ऐसी की तैसी कर दी कि अश्म में एक गयग का जो घोड़ा था ऐसा पकड़ा वरना अब तक तो इस देश की अंदर उनका एक छतर राज्य होता देखो दूसरा कारण एक और बताता हूँ आपको इस देश में बहुत सारी पार्टिया बने बनती रही आती रही जाती रही एक आम आदमे पार्टि अर्विंद केजरीवाल ने बनाई जिस पार्टि का सिफ एक ही मकसद था जनता के लिए काम करना अपने लिए नहीं कि ध्यान रखना अपना छोड़ के आये थे अपने केरियर को बढ़ाने के लिए नहीं आए अगर केरियर बढ़ाना होता तो आई आरेस अफसर थे हैं महीं पर बना लेते हैं और बड़े अफसर बन जाते पैसा कमाना होता तो खूब पैसा मिलता है रिश्वत ले लेते हैं पैसा मिलता अपने साथियों को सब को का इस सब छोड़ चाड़ के आजाओ मुझे भी याद है मुझसे भी का था तब तो यही का था एक साल के लिए छोड़ के आजाओ मुझे क्या पता था वो एक साल इतना लंबा होगा तो सब को छोड़ के आगे तो दरसल बात क्या थी इन नेताओं को क्या लगने लगा कि अगर ऐसे लोग राजनीती में आ गए जो कुछ पाने के लिए नहीं कुछ छोड़ के इस समाज को इस देश को ठीक करने के लिए आ रहे है तो इन नेताओं की दुकानदारी में दिक्कत आ जाएगी आप सब जानते हैं जनता की नजरों में अगर पूछो कि भाई साथ पॉलिटिक्स की इज़त क्या है कहते है यह तो पॉलिटिक्स कर रहा है कहते है खराब है ना इसका मतलब नेताओं की इज़त क्या है भाई साथ यह तो नेता है इसकी बात में कोई इज्जत नहीं, कोई भरुसा नहीं है तो इन लोगों ने सबसे पहले क्या किया कि किसी भी तरीके से इस पार्टी को दराया जाये लोगों को कि भाई साब केज रिवाल जी के साथ मत जुड़ जाना तो मैं सब को अंदर कर देंगे मुझे अंदर करने से मनीश जी को अंदर करने से संजे सिंग को अंदर करने से उनको कोई खास फायदा होने वाला नहीं था फायदा होता अरविन केज रिवाल जी को अंदर करने से और अंदर रखने से या आप सबको डराने से आप सबको पता हूगा मेरी सरजरी हुई थी मैं अस्पताल में था हॉस्पीटल के पाश डॉक्टरस बड़े बड़े डॉक्टरस खड़े थी मेरे साथ कहने दे जैने साब हम आपको सब जानते हैं अच्छी तरह जानते हैं समझ नहीं आया, आपको क्यों आरेस्ट कर लिया, कोई कारण समझ नहीं आ रहा, मैंने कभी दिखो आप इतने बड़े डॉक्टर हो सारे के सारे, मुझे अच्छी तरह जानते हो, कहते हैं, मैंने मन में इच्छा तो हुई होगी ना, कि हम भी एलेक्शन लड़ ले, कहते हैं, आपको भी लगता होगा, सतेंदर जन्मंत्री बनके हम नहीं बन सकते, कहते हैं, हम मन में इच्छा तो होती थी, मैंने अब लड़ोंगे एलेक्शन, मैंने केजी दिवाजी से कहते हो, सब को टिकेट दिलवाऊंगा, कहते हैं, नई जी हाँ जोड रहे हैं, अब नीड लग 21 जुलाई 2013 को मुझे टिकेट मिला था, मेरे फादर का सबसे पहले एक ही डालोग था बस, कहते हैं, शरीफ आदमी एलेक्शन लड़ते हैं, यह तो लुच्चे लोग लड़ते हैं, तो लुच्चों का मैदान खाली रहे, इसके लिए आम आदमी पारिटी को डराना चाते ह मैं खतम करना चाते हैं, मैं इनको बता दूँ कि इसे जो बने वो कर लें, यह पीछी हटने वाले नहीं हैं, क्या कर रहे थे हम लोग, मरी जी स्कूल बना रहे थे हैं, इसकर लिया, मुझे मोहला के लिए अरे भई हम बना रहे थे तो आप बना लो रहे मोका, तुम्हें मन बन रहे थे, पूरी दुनिया के अंदर इतना बड़ा एक्सपेंशन कहीं नहीं चल रहा था, कहते हैं, भई हम पूरे देश में तो बनाने सकते हैं, हम तो कोपी करने सकते, इनको अरेस्ट कर लो, रुकवा सकते हैं, कामों में अडंग अड़ा सकते हैं, दोड़ ला रहे ह में डुप की लगा के दिखाएंगे, उसके काम पे लग गए हम लोग, 24 घंटे काम पे लग लगए, कहते हैं, इनको सब को अरेस्ट कर लो, फिर कर के दिखाओ, अरे कोई बात ने अपने अरेस्ट कर लिया ना, अब भी साफ कर के दिखाएंगे, अब भी साफ कर कर करता हो का मैं आपको एक्जांबल दूगा जेल का अभी इसरे राजोरिया जी खड़े हैं मुझे देख कि उनको याद आ गया जब मैं जेल में था आय मुझे मिल गए वहाँ पर इनको जेल से बाहर जाने का टाइम हो चुका था थोड़ा सा फाइन जमा कराना था कहता हॉड़ास मेंENTS करांगा में कियुँ कहता है बाई सबाफ जब तक आप से बाहर नीजाओगा मैं बार नीजाओगा बना ये जजबा है हमारे कारे करता का कारण क्या था कि मुझे वहाँ पर कोई मेरे से बात ने करता था उन्हें पाबंदी लगा रखी थी कि कोई बात ने करेगा जिन से पर इन्हें उन्हें हमत रखे थे कि मैं बात करूँगा मुझे क्या करने के मैं देखूँगा कुछ भी हो जाए तो सर इस तरह का जजबा हमारे करेकरताओं के अंदर है अब मैं आपको अब मैं अब मैं अब मैं अब मैं आपको अर्विंद केजी रिवाल मॉडल की एक एक दो छुट-छुट चीजे बताऊंगा जिसे बहुत परिशान है इलेक्टिसिटी मॉडल बिजली का मॉडल जो है अर्विंद केजी रिवाल जी की सरकार ने बिजली फिरी कर दी कहते हैं तो पैसा लूटा रहें अच्छा जी बिलकुल सही बात है दिल्ली सरकार अपने बजट का चार पर्तिशती और देश की बाकी जितनी भी सरकार है क्वोई भी सरकार 10 पर्तिशत से कमने खर्श करती दस से 15 परlist फिसे खर्श करती है पूरे देश में हर सरकार 10-15% पैसा खर्च करती है हम सबसे कम करते हैं बजट का शिर्फ 4% हम क्या करते हैं जी केजरी वाल जी की सरकार करती है 4% पैसे से लोगों की बिजली मुफ्त जनता को डारेक्ट पैसा देते हैं उनका बिजली का बिल मुफ्त 600 रुपे का बिल आया जीरो हो गया 1000 का या जीरो हो गया 400 इनिट का बिल मालो 14 सवा है 700 रुपे हो गया जिसका बिल 800 रुपे का था जीरो हो गया उसमें से क्या थोड़ी सी रिश्वत अर्विन केजरी वाल जी को देने जाएगा दे सकता है possible है नहीं न दूसरा model दिल्ली सरकार 4% खर्च करती है वो 12% 15% खर्च कर रहे हैं और पैसे करते क्या इस पैसे का ठेकेदार को देते हैं घाटे में ठेकेदार को देते हैं 5,000 क्रोड रुपया ठेकेदार को देते हैं 10,000 क्रोड रुपया अगर एक नेता किसी ठेकेदार को घा देगा तो उसमें से कुछ लेगा है नहीं लेगा कितना लेगा जरा बताओ अरे 10,000 कोड़ देगा तो कमझे 2,000 कोड़ तो लेगा लेगा नहीं लेगा तो अर्विंद केजरी वाल का मोडल सही है कि वो वाला मोडल सही है तो अर्विंद केजरी वाल ने एक मोडल मनाया कि बाइस साब जंता का पैसा जंता को दो जंता की बिजली फिरी कर दो और जंता का जे में जंता का पैसा रहेगा इनको दूसरा डर किस बात से लगता है अर्विंद केज़ Skills जी ने एक बार ने कई बारी assembly में बोला है इस देश का कोई नेता बोलता नहीं है उन्होंने बताया कि इस देश के अंदर हो क्या रहा है अब गरीब और गरीब हो रहा है मिडल क्लास के लोग मिडल क्लास के अटके गरीबी में जा रहे हैं और कुछ लोग दो चार छे लोग हैं वो अमीर से अमीर होते जा रहे हैं आज मैं आने के बाद वीडियो देख रहा था पहली वीडियो देखी मैंने पुन्य परसून वाजबे की वीडियो यूट्यूब के उपर है बाईसाभ उसमें लिखा है 2014 से लेके 24 के बीच में महंगाई कितनी बड़ी बस उसके उपर था सारा कह त मैं महंगाई ये सबजियों के अंदर सवा तीन गुना खाने की चीजों में तीन गुना जादा तर घर की जितनी भी जरूत की चीज़े सबकी खर्चे तीन गुना हो गए जिसका खर्चा 10 रुपया था तो उसका खर्चा तो हो गया 30,000 रुपया अब अपने अपने दिल पे हाथ रख के सोच ले न के बाई साब 10 साल में कमाई कितनी बड़ी अगर आपकी कमाई 30,000 रुपय से 90,000 हुए तो उसका मलब 30,000 पे ही हो आप एक पैसा नहीं बढ़ा एक रुपया नहीं बढ़ा आपका जो भी बड़ा सारा उसका बढ़ा जो बड़े बड़े नेता हैं के दोस्त बैठे हैं सारा का सारा पैसा जनता की जेबों से निकाल के कुछ चंद लोगों की जेब में लेके जा रहे हैं जिसके खिलाफ अरविन के जीवा लड़ रहे हैं और यही बाद जनता को समझा रहे हैं इसके लिए उनको सबसे ज़्यादा दर्द है एक छोटी सी बात और बताओंगा मैं आपको हिंदुस्तान में परती व्यक्ति आए एक आदमी की इंकम कितनी होती है वो है दो लाख तीस हजार रुपे महीना कितनी है दो लाख तीस हजार रुपे महीना अगर साला ना साला ना अगर घर में पती पतनी दो बच्चे और माता पिता है तो छेजने हो गए साल के कितने बने 12 लाख 13 लाख हम मालने थे 12 लाख तो एक परिवार की एवरेज इंकम एक लाख रुपे महेना बनते हैं देश में एक लाख में से भाई साब पचास हजार रुपे आप अपने दोस्तों में दे दो बड़े बड़े लोगों को दे दो तो पचास हजार तो मिलने चाहिए मिलते किसने सोच लो अपने दिल पे हाथ लगा के अरे बाई 75,000 अपने दोस्तों में दे दो 25,000 तो सबसे गरीब को मिलने चाहिए नहीं मिलने चाहिए सिर्फ ये चल रहा है जिसके खिलाफ अरविंद केजी वाल आवाज उठा रहे है और इसकी वज़े से उनके उपर सबसे बड़ा वार हो रहा है जिसकी वज़े से आमादमी पार्टी के पीछे पड़े हुए और ये आमादमी पार्टी को खतम करना चाहते हैं मैं आप से को बताना चाहता हूँ कि अरविंद केजी वाल जी के नेतरोतर में हम सभी जितने भी साथिये पीछे नहीं हटेंगे जीतेंगे लड़ेंगे धन्यवाद जैहिंज जैपार कि अरविंद करना चाहते हैं